हलो दोस्तों क्या हाल चल आपके दोस्तों यह मेरा एरेका पाम का प्लांट है और इसको मुझे रिपोर्ट करना है क्योंकि इसकी जो रूट बोले हो काफी ज़्यादा आ रही है बाहर और इसके साथ मैंने एक बालसम रोज का प्लांट भी लगा दिया था बीच मुझे क्यों सा बालसम रोज है तो मुझे इनको डिवाइड करना पड़ेगा तो यह वीडियो इसी पर है तो चली शुरू करते हैं वीडियो को कि अधिशन के रोजम करेंगे इसमें इसके रूट बोल को बहार निकाल लेंगे बोल के साथ ही बहार निकालने का बहुत ही इजी मेथड है आप इसको जिए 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 टैट कीजिए इमिटी का पोटे थो थोड़ा साफदानी बर्चने पड़ेगी अजर बाले जे तूर पॉर्ट आपका तो मारी हलकलके से टैप कीजिए साइट से स्वराजमीन पर पटके और इसको आगे से प्लांट का पकड़के मजबूती से प्लांट को पकड़के इसमें कुछ का आता है जोई की एंगल अगयरा यासे आप ते पास कोई छूरी चागोगों से भी आप कर सकते है कि इसकी जो दूर्थ है वो पॉर्ट की वोल ते एक जम जाके चिपक गए है जिसको हमको काटना पड़ेगा चुडाने के लिए इस चुड़ी से में इसको कर रहा हूं जो सबसे ज़्यादा इंपोर्टिन चीज होती है जब आप प्लांट को आगे से पकड़े और इसको धीरी धीरे खेचे यह सबसे में होता है वाए कि डिकी कितना जादा इसकी रूट्स है इतनी जादा रूट्स आप देखे नीके से एकतम वाइड कलर की रूटर इसकी बाहर निकली है कितना रूट बाउंड हो रखा था यह तो बड़ी बड़ी रूट से निखली हुई है चाहत रख से दोस्तों मुझे यह बालसम रोज का प्लाट को अलग करना है और अपने अरिका पाम को अलग करना है तो मैं क्या करूँगा फुरी लेकर के इसको बीच से कट करके दो इसके पार्ट बदा लूगा और एक को तो मैं वापस इसी पॉर्ट में डालने वाला हूं और दूसरा वाला है उसको मैं अपने ग्रोइंग में डालने वाला हूं प्लास्टिंग ग्रोइंग मेरा है कि उपर दो बाग में इसके कर दूना यह का अग्जिक आए में कुछ रूट इसमें आ गई है कुछ रूट इसमें आ गई है और यह दोनों अपनी जगह फिर से ज़र में ठो जाएंगे कोई प्रोब्लम नहीं आएगी है कि मैं यह जा दो जो है वह एरे का पाम की आए बालसम की रुट फोड़ी कम है साइव लुद्व में इस प्रोइंग में अपना बालसम फ्लांट लगाने वाला मैं मिठ्टी है कोपीत है थोड़ा बहुत कोपीत है और ज्यादा कागी इसमें मिठ्टी ही है और देथे जो नदी की देखोटी वह है इसमें और इस मिट्टी वाले में मैं फिर से एरेका पाम को लगा दूँगा अच्छे से टेप करते जाहिए मिट्टी जालते वाग ताकि बीच में गेप ना रह जाए करो करें बीच में प्रुण से हाई उाया जाए कि बीचल कोश्छ मैं पाम करेंगा ना जाए लाए मिल्टी fu किने प्र波 करूंतरा ना कौंटी जाहिए अच्छे IPT टर बीचल कोरें आप प्रहें 56-5 Classic-709 Summer इसकी खाली मिट्टी मेंने खाली खाली है अब बस आप मुझे इसमें प्लांट को प्लेस करना है और उसको चाहर तरफ से मिट्टी से भादेना है थोड़ा जादा इसमें फिल हो गया तो थोड़ा निकाल लेता हूं बाहर फिले किये जब भी तोड़ा तोड़ा है थोड़ा थोड़ा निकालना पड़ेगा तो ठीक एज चल जाएगा फ्रफबलक नहीं जो बचा हुआ गेप उसमें मुझे मिट्री डाल दीने ऑल और अ इसमें निब्ली भी देख रही है दोस्तों को में टेप करते जाना पड़ेगा अदरवाइस बीच में गेप रहे जाएगा मिट्टी के बीच में बिल्कुल भी गेप नहीं रहना चाहिए नहीं तो आपका बाद में प्रोब्लम करेगा आपको ओको कि अचले जाके आइए कन ताइट मिट्की मत अखे माना रूट डवलप होने में फड़ी प्रोबलम मोतली विच्टी कं जिरी रखिया आप कोड मैं हमेशा थाइट शोल के मात रखी गार वारा बुड़बुड़ी मिट्की हो जी पही है जिकी इसको मेने के प्लेस का दिया है अजय देखियों तो पुशिश कर दिया आपका जो पोदा है वो बीच में रहें रहें अमिश्या तो इसको चारव तरफ इस पेस में लेगा अपने अधूर ड्रॉबलप करने के लिए आप इसको साइड में रख देंगे तो इतना इस नहीं पायगा तो इसलिए में आपस मिट्टी निकाली है इसको सेंटर में करने के दिए देखिये वी बिल्कुल सेंटर में है पॉट के सेंटर में टेप कर चे लगिए हमें आप अ कि अला को जो कि अला करें पॉटे बिल सब्रीत है मेरा ये पॉर्ट बिल्कुल डेड़ी है तो मैं इसी पानी देना है तो मैं सोईल बिल्कुली ब्रबाद नहीं कहता हूं इसमें कोशिश करता हूं मैं सब्सक्राइब यूज़ में आ जाए फिर से दल्या पानी दे देते हैं इसमें एक बास दॉस्तों में पास ये कोकोनट हस्क है तो मुझा सोचा है इसमें में थोड़ा सा कोकोनट हस्क डाल दूं ये में पास हस्क है में इसको हस्क डाल रहा हूं उपस है तो ये थोड़ा सा इसके लिए अच्छा काम करेगा कि जो सोईल है वो भी जल्दी से ड्राइन नहीं होगी और पानी इसमें बना रहेगा जल्दी पानी जल्दी नहीं पढ़ेगा इससे आहियं बेब है और मेरी परब्लम ही है कि में पास रूर्ड सिंशा गई फिला इसमें में तो ये अपना और मिकम पोझ जाल आ ये ये वर्द्मी कंपोझ में ने ओन लाइन पर्चेस कहां था आए तो इसक्प्स कर सकते हैं इसका रिजल काफी अच्छा है मैंने काफी टाइम से यूज़ कर दा हूँ इस कमपोस्ट को इस कमपोस्ट को पर मेरी वीडियो भी मोजूद है आप चाहे तो वीडियो भी देख सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में इसका मिल जाएगा कर दो देखी दोस्तों यह हो गया कंप्लीट अब इसमें पानी जिसा कि आप जानते हैं पानी हमेशा हमें जब तक देना है तब तक की नीचे से पानी ड्रेनना हो जाए तब तक पानी हमें देना है क्याइब दोनों पॉट्स में पानी दे देएंगे वन बाय वन तो मिठ्टी के पोड्स में आप चाह जीतना पानी दीजिए पोऑ प्रवल्म नहीं है लेकिन प्लास्टीक के जो पोड्स होते हैं और ये जो प्लास्टीक गुरूविं लेग वे इसमें आपको थोड़ा सा यहां दखना पड़ेगा पानी का जब तक आपकी मिट्टी बिल्कुल तना से सूख ना जाए ड्राई ना हो जाए तब तक पानी ना दीजिए तो ही बेटर है पोदे के लिए तो यह देखिए बबल्स निकल रहे है इसका जो गेप है बीच में खत्म हो रहा है दीजिए दीजिए पानी से तो शुक्या दोस्तों आपका वीडियो देखने के लिए वीडियो पसन आया तो लाइक कीज़िए शेयर कीजिए और प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में थेंक्इु सो मच टेक केर नेची दिए गे बटरेंक को दबाकर चैनल को सब्सक् कर दो का नंगा नंगा नं हो गया क्या बावरा बर्गियन में को गया